ओम शांति। दोस्तों, आज कोरोना वायरस पैंडेमिक ने समस्त विश्व पर दूसरी वेव का बहुत गहरा प्रहार किया है। सब तरफ अफरा तफरी का माहौल है, लोगों के मन में भय है, चिंता है। हर एक के मन में यही प्रश्न उठता है कि इसके ऊपर हम कैसे विजय प्राप्त करें, इससे हम कैसे बचें। ऐसे समय पर हमारे मन में केवल एक ही बात ध्यान में आती है कि अगर हमें इससे बचना है तो हमें स्वयं समझदारी से काम लेना होगा। किसी ने बहुत सुंदर कहा है कि mind and parachute they both function when they are open. अर्थात ऐसे समय पर केवल तीन बातों को हमें ध्यान रखना है और उन्हीं तीनों बातों के आधार पर आज हम कुछ बातों का चिंतन करेंगे। और वो तीन बातें कौन सी हैं? वो हैं सजग रहना, यानी अलर्ट रहना। दूसरा है स्थिर रहना, अर्थात स्टेबल रहना। और तीसरा है सकारात्मक, अर्थात पॉजिटिव रहना। दोस्तों, ये तीन बातों का मंत्र यदि हम अपने मन और अपने तन के हिसाब से फॉलो करें, इनको हम संयम से फॉलो करें, तो हम इस पैंडेमिक के ऊपर सहज रूप से विजय प्राप्त कर सकते हैं। स्थिरता, सजगता और सकारात्मकता। आज सबसे पहले हमारे मन में यही आता है कि हम लोग घर पर हैं तो क्या हम अर्ली डिजीज़ को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं? ऐसे क्या लक्षण हैं जिसके द्वारा हमको ज्ञात हो कि ये बीमारी कहीं ना कहीं हमारे ऊपर असर डाल रही है या इसके सिम्टम या लक्षण हमारे पास आ रहे हैं। कुछ ऐसे लक्षण जो हैं वो है बुखार। दोस्तों, आज के समय में कई बारी मुझे फ़ोन आता है, वो कहते हैं डॉक्टर साहब चार पाँच दिन से बुखार चल रहा था, हमने सोचा कुछ और होगा। बस यही सोचना कि कुछ और होगा ये गलत हो जाता है। आज के समय में हर प्रकार का बुखार, किसी प्रकार की अगर हमें बार बार खांसी उठती है जैसे पहले नहीं उठी हो, अगर हमें अनयूजुअल सी थकावट लगती है, स्मेल का चला जाना, टेस्ट का चला जाना, सांस फूलना, एक ऐसी कोई भी बातें अगर हमारे जीवन में हमको महसूस होती हैं तो ये सिंबल है, ये सिंबॉलिक है कि कहीं ना कहीं हमको कोरोना वायरस का अटैक हो सकता है, प्रहार हो सकता है। और जब भी ये प्रहार होता है तो हमको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं सोचना कि मैं तो अपनी थोड़ी सी दवाई कर लूँगा या घर की कोई चीज़ खा लूँगा या कोई ऐसा ही गोली खाकर मैं अपने आप को आराम दे लूँगा, ऐसा नहीं। ये कोरोना हो सकता है, इसलिए सबसे पहले हमको बहुत प्रॉपर और इमीडिएट स्टेप्स नेसेसरी हैं। और क्यों नेसेसरी हैं? क्योंकि आपके जीवन के आधार पर ही अनेकों का जीवन आधारित है। क्योंकि ऐसे पेंडेमिक्स जो होते हैं, अक्सर देखा गया है ये बीमारी ये यंग लोगों के अंदर, बच्चों के अंदर आती है और उनको एसिम्टोमेटिक या थोड़ी सी माइल्ड सिम्टम्स करके चली जाती है। लेकिन घर में बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, जिनको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, सांस की बीमारी है, जिनके जीवन के अंदर अलग-अलग प्रकार की कुछ और कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, कुछ और प्रॉब्लम्स हैं, जो बुजुर्ग हैं, ऐसे लोगों को अगर ये पेंडेमिक की बीमारी, ये कोरोना की बीमारी अगर कैच कर लेते हैं तो ये उनके लिए जानलेवा हो सकती है। इसलिए आपके जीवन में जो सजग रहना, अलर्ट रहना ये आवश्यक है, ना केवल आपके लिए लेकिन अनेकों अनेक लोगों के लिए भी। इसलिए इस चेन को तोड़ने के लिए सबसे पहले आपको उस चेन से अपने आप को आइसोलेट करना होगा, अलग होना पड़ेगा ताकि ये बीमारी आप ही तक सीमित रहे और किसी और को अफेक्ट ना करे। तो जैसे ही आपको ये सिम्टम आए, आपने टेस्ट कराया है या नहीं कराया है, हाई सस्पिशन रखते हुए ही बहुत तेज़ी से अपने आप को आइसोलेट कर लें। घर के अंदर किसी कमरे में, किसी और कोने में आप अपने आप को सब लोगों से आइसोलेट कर लें और बाकी सब लोग भी जो परिवार के अंदर हैं वो भी अपने आप को उस व्यक्ति से डिस्टेंस करें। इससे हम कोरोना की बीमारी के फैलने को हम वहीं पर रोकथाम कर सकते हैं। और दूसरा, जैसे ही आपको लक्षण आए तो उस परिवार के सभी सदस्यों को इमीडिएटली मास्क कर लेना चाहिए। आइसोलेट करने के साथ साथ प्रॉपर मास्किंग, एक मास्क यूज़ करें अगर प्रॉपर मास्क यूज़ करते हैं, या दो मास्क अगर हम कपड़ा और दूसरा मास्क सर्जिकल मास्क हम लोग यूज़ करते हैं, तो इन दोनों चीज़ों का जब हम उपयोग करते हैं तो 95% हम इस बीमारी को अपने परिवार में फैलने से वहीं पर रोक देते हैं। और ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये बहुत बड़ा स्टेप आप लेते हैं जब आप अपने आप को आइसोलेट करते हैं और अनेकों अनेक लोगों को इस बीमारी को फैलने से रोक देते हैं। दूसरा, आपको इमीडिएटली टेस्टिंग करानी है। टेस्टिंग का रिजल्ट कई बारी लोग कहते हैं कि सर हमने दे दिया टेस्ट, हमको लक्षण है, बट हो सकता है कुछ और हो, 4 दिन तक उसकी रिपोर्ट आएगी, तब तक मैं ऐसे ही कोई दवाई ले लेता हूँ या कुछ इलाज नहीं करता हूँ। नहीं, अगर सस्पिशन है और हमें लगता है कि ये बीमारी हो सकती है तो हमको ट्रीटमेंट इमीडिएटली स्टार्ट कर देना है। अपने डॉक्टर से बात करके सिंपल गोलियां हमको लेनी है, जिसके प्रोटोकॉल्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा हर शहर के अंदर हर डॉक्टर के द्वारा बड़ी क्लियरली डिफाइंड हैं। और उन बीमारी की जो प्रोटोकॉल्स को यदि आप प्रॉपर तरीके से फॉलो करते हैं तो रिजल्ट अगर पॉजिटिव आता है तब भी आप एडवांटेज में हैं, क्योंकि आपने अपने आप को ट्रीट किया। और यदि रिजल्ट नेगेटिव आता है तो भी आप एडवांटेज में हैं। क्यों? क्योंकि 70 टू 80% केसेस के अंदर ही ये RT-PCR या बाकी टेस्ट डिटेक्ट कर सकते हैं, बाकी केसेस में ये कई बार डिटेक्ट नहीं होता है। और अगर नहीं भी निकलता है तो भी वो ज़्यादातर जो दवाइयाँ आप ले रहे हैं वो आपको नुकसान नहीं करेंगी। तो इसलिए जैसे ही आपको डायग्नोज हो, फीवर हो, बुखार हो, कफ आए, सांस फूले या कोई भी चीज़ ऐसी लगती है, आप आइसोलेट करें, ट्रीटमेंट चालू करें। यदि आपको लगता है RT-PCR में टाइम लग रहा है तो इमीडिएटली आप रैपिड एंटीजन करा सकते हैं। और रैपिड एंटीजन का टेस्ट जो कि 10 मिनट में आ जाता है, अगर वो पॉजिटिव है तो आपको RT-PCR के लिए जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसको हम पॉजिटिव ही मानकर ट्रीट करते हैं। तो टेस्टिंग आपने कराई, अपने आप को आइसोलेट किया, ये बहुत ज़रूरी है ताकि आप अपने सही ट्रीटमेंट पाथ पर चल पड़ें।
इसी के साथ जो भी फैमिली मेम्बर्स एक्सपोज्ड हैं, जो उनके साथ रहते हैं, क्योंकि अक्सर हमारी ये मान्यता है कि ये तो मेरे परिवार वाले हैं, इनसे मुझे कोरोना क्यों होगा, ये तो मेरे मित्र हैं, इनसे मुझे कोरोना क्यों होगा, ये तो हमारे सगे संबंधी हैं, इनसे हमें कोरोना क्या होगा। कोरोना किसी भी बाउंड्रीज को नहीं देखता है, वो हर जगह तोड़ता हुआ घुसता है। इसलिए self protection is the key, ये बहुत बहुत आवश्यक है जो आपको समझना है। इसलिए परिवार में रहते हुए भी जब आप भोजन करें तो अलग रहकर खाएं। यदि आप सबके नेगेटिव भी हैं तो भी डिस्टेंस पर रहकर खाएं, और सिम्टम्स अगर हैं तो अपने आप को कंप्लीटली डिस्टेंस करना बहुत आवश्यक है। दोस्तों, जो लोग एक्सपोज्ड हैं उनको भी अपने टेस्ट कराने हैं। तीन दिन से लेके चार दिन पाँच दिन के बीच में इस विंडो पीरियड में उनको अपना रैपिड एंटीजन नहीं तो प्रेफरेबली आरटीपीसीआर करा लेना चाहिए, ताकि वो भी अपने आप को पॉजिटिव या नेगेटिव कैटेगरी में ला सकें। और अगर एसिम्टोमेटिक भी हैं, कोई लक्षण नहीं भी हैं, फिर भी पॉजिटिव आता है तो उसको फॉलो अप करके मॉनिटरिंग करके हम आगे देख सकते हैं। ऐसे लोग यदि सजग रहते हैं, अलर्ट रहते हैं, तो ये भी रैपिड स्प्रेडर्स या सुपर स्प्रेडर्स की कैटेगरी से बाहर आ जाते हैं और अनेकों अनेक लोगों की जान बचाने के लिए निमित्त बन जाते हैं। जैसे ही कोरोना हमको डायग्नोज होता है तो हमको चार चीज़ों की तुरंत मॉनिटरिंग करनी है। बहुत सिंपल मॉनिटरिंग है। आप सबसे मेरा निवेदन है कि घर के अंदर एक सैचुरेशन मॉनिटर जो है वो ज़रूर लेकर रखें, जिसको हम पल्स ऑक्सीमीटर कहते हैं। और उस पल्स ऑक्सीमीटर को अलग-अलग लोगों के ऊपर चेक भी कर लें कि वो सही सैचुरेशन दिखा रहा है। और जैसे ही अगर आपको लक्षण है तो आप सबसे पहले दिन एक कैटेगरी में आप देखें कौन सा डे ऑफ इलनेस है। दूसरा है हमको बुखार कितना आ रहा है। हर चार घंटे बाद हमको बुखार की मॉनिटरिंग करनी है, चाहे वो बुखार आता है या नहीं आता है। तीसरा, हमको ऑक्सीजन सैचुरेशन की मॉनिटरिंग करनी है, चाहे वो नॉर्मल भी रहती है लेकिन फिर भी आपको उसका चार्ट बनाना है। और चौथी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है पल्स रेट, यानी आपकी धड़कन कितनी चल रही है। और इसी के साथ जब आपको बुखार आता है तो पैरासीटामॉल की गोली या कोई डॉक्टर जो आपको एडवाइस करता है वो गोली लेते हैं, उसको भी साथ में लिख लें। इसका एडवांटेज क्या है? क्योंकि यही इंपॉर्टेंट चार्ट है जो आगे हमारा मार्गदर्शन करता है, अलॉन्ग विद जो कॉमन ब्लड इन्वेस्टिगेशंस हैं जो डॉक्टर के सुपरविजन में आप कराएंगे, उसके साथ साथ इस चार्ट को अपने सामने रखना, मेंटेन करना, ये एक सेकंड में हमको ट्रेंड्स दिखाएगा और उस ट्रेंड के अकॉर्डिंग हम फर्स्ट गियर के बाद सेकंड गियर या थर्ड गियर में जा सकते हैं। जब हम ऐसी मॉनिटरिंग करते हैं तो किन बातों का हमें ध्यान रखना है? जब भी हमारी टेम्परेचर बहुत तेज़ी से ऊपर जा रहा हो, किसी दवाई से कंट्रोल ना हो रहा हो, तीन दिन चार दिन और इसी के साथ हमारे लक्षण बढ़ते जाएं, तो ये एक चिंता का विषय है। यानी हम लोग इनिशियल फेज से इम्यून फेज की तरफ जा रहे हैं और ऐसे समय पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम इमीडिएटली डॉक्टर से कंसल्ट करके सेकेंड लाइन ऑफ ट्रीटमेंट यानी स्टेरॉइड्स है और बाकी दवाइयाँ हैं, उनकी तरफ हम अपना ध्यान दें। इसी के साथ जो दूसरी चीज़ जो हमको मॉनिटर करनी है वो है सैचुरेशन। यदि हम देखते हैं हमारी नॉर्मल सैचुरेशन से 94, 93 तक टच कर रही है, कम आ रही है, तो भी डॉक्टर से हमको कंसल्ट करना आवश्यक है। अर्थात हमारे रेस्पिरेटरी पाथवे, हमारे लंग्स कहीं ना कहीं अफेक्ट हो रहे हैं। अगर कुछ लोगों को सांस की बीमारी है तो ये परसेंटेज वेरी कर सकती है।
बट ज़्यादातर लोगों में इसी प्रकार से ये देखा गया है। इसी के साथ कुछ अनयूजुअल सिम्टम्स आपको आते हैं, यानी अनईजीनेस बढ़ जाती है, आपको सांस फूलना बढ़ जाता है, चक्कर आते हैं, डिजीनेस होती है, तो भी ये अलर्टिंग सिम्टम्स हैं। इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आप चार्ट को ज़रूर मैनेज करें, ज़रूर उसको देखें। जब आप आइसोलेट हो जाते हैं तो आइसोलेट होकर हमको क्या करना है, हमको कोशिश करना है कि हम अपने चेस्ट के बल पर लेट जाएं, क्योंकि देखा गया है कि जब हम चेस्ट के बल पर लेटते हैं, चाहे सैचुरेशन नॉर्मल भी है तो भी लंग्स की ऑक्सीजनेशन बढ़ जाती है। इसी के साथ डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज, जैसे गहरा सांस आपने लिया और उसको रोक कर बाहर छोड़ा, ये भी हमारे लंग की एक्सरसाइजेज हैं, क्योंकि कोरोना जहां अटैक कर रहा है वहां आप उसको काउंटर कर रहे हैं लंग को कार्य देकर, लंग को एक्सपैंड कर कर। इसी तरह पर्स्ड लिप ब्रीदिंग है। पर्स्ड लिप ब्रीदिंग बहुत सिंपल एक्सरसाइजेज है। जैसे आप देखें, आप इस प्रकार की गहरा सांस लेंगे, उसको रोकेंगे और करके बाहर छोड़ देंगे। तो ऐसी एक्सरसाइजेज आप करेंगे तो आपकी सैचुरेशन इंप्रूव होगी। इसी के साथ बुखार है, उसके लिए पैरासीटामॉल की गोली है, कफ सिरप लेना है, एंटी एलर्जिक की गोलियां हैं, विटामिन्स जो सप्लीमेंट है जैसे जिंक है और इसी तरह विटामिन सी है, इनके सप्लीमेंट्स आपको लेना है। खाने पीने में गर्म पानी है, गर्म काढ़ा है, गर्म प्रोडक्ट्स हैं, अच्छी डाइट जो आपको पसंद है, जो प्रोटीन्स हैं वो आप किसी भी मात्रा में लें ताकि आपके शरीर को एनर्जी मिले। जहाँ वायरस रिप्लिकेट कर रहा है वहाँ आप अपने इम्यून सिस्टम को पावरफुल तरीके से बढ़ा रहे हैं। तो अलर्ट रहकर जब हम देखेंगे तो हम बहुत सारी चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। इसी के साथ थोड़ा-थोड़ा स्टीम इनहेलेशन लीजिए। स्टीम इनहेलेशन आप लीजिए, बहुत तेज़ हीट नहीं, लेकिन एक मिड सेगमेंट हीट को आप लेंगे तो वो भी आपके गले को सुकून देगा। तो आइसोलेशन के अंदर जब हम इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, वेंटिलेशन प्रॉपर रखेंगे, खिड़की खोल कर रखेंगे, तो इस वायरस के स्प्रेड को रोकने से हम सिग्निफिकेंटली प्रिवेंट कर लेंगे। इसी के साथ आप लोगों में से बहुत लोग हमसे पूछते हैं कि भाई हम ब्लड टेस्ट क्या कराएं या सीटी स्कैन करा लें। एकदम कोरोना को डिटेक्ट होते ही अगर हम सीटी स्कैन कराते हैं तो इनिशियल फेजेस में लंग का इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, और अगर स्कोर आपका कम आता है या प्रैक्टिकली ना के बराबर आता है तो ये हमको फॉल्स सेंस ऑफ सिक्योरिटी भी दे सकता है। इसलिए हमारी रिकमेंडेशन ये है कि जब आपको कुछ दिन निकल जाएं या सिम्टम आपको जल्दी आने लगें तो ये इंडिकेशन है कि आप उस सीटी चेस्ट को कराकर देख सकते हैं। हर व्यक्ति जो कि अपनी सैचुरेशन को मेंटेन कर रहा है, जिसको कोई दिक्कत नहीं है, उनको ये टेस्ट कराने की आवश्यकता नहीं है अगर उनका बुखार भी रिजॉल्व कर रहा है। ब्लड टेस्ट जो कॉमन ब्लड टेस्ट हैं उनको आप यूज़ कर सकते हैं, उनको आप कॉमन एक बेस वैल्यू रखने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं, करा सकते हैं, लेकिन जो एडवांस ब्लड टेस्ट हैं उनको डॉक्टर के सुपरविजन के अंदर ही कराएं, ताकि कोई भी दिक्कत, कोई भी अननेसेसरी स्टेप्स आप अपने मन के अंदर या अपने हिसाब से आप स्वयं ना लें। तो दोस्तों ये blood test, CT scan monitoring भी बहुत आवश्यक है, लेकिन सब ये सुपरवाइज्ड गाइडलाइंस हैं। ऐसा नहीं कि आप अपने आप से ही सीटी स्कैन कराने पहुंच गए, अपने आप ही ब्लड टेस्ट करा लिए, अपने आप ही अपने डिसीजंस ले लिया, क्योंकि जब ऐसा होगा तो आपकी कहीं ना कहीं इनर स्टेबिलिटी खराब होगी, आप अपने आप को हिला हुआ महसूस करेंगे।
देखा गया है कि इस कोरोना पैंडेमिक के अंदर जहां हम लोग कभी-कभी अलर्ट रहते हैं, वहाँ हमारे मन की स्टेबिलिटी ख़राब हो जाती है। हम लोग एक दूसरे से बात नहीं करेंगे या कभी-कभी बहुत ज़्यादा बात करेंगे, social मीडिया का बहुत ज़्यादा उपयोग करेंगे। आजकल तो व्हाट्सएप, Facebook और सब पर आपको रोज़ मैसेजेस की ओपिनियंस आती हैं। मेरा आपको ये ओपिनियन है कि इस सिंड्रोम को आप थोड़े समय के लिए छोड़ दें। गाइडलाइंस बहुत डिफाइंड हैं, बहुत सहज हैं, आप उनको फॉलो करें और इस समय पर हर एक से इंटरेक्ट ज़रूर करें, बात करें आराम से, कोरोना को छोड़ के कुछ और बात करें, कुछ अच्छी बात करें, अपने आप को श्रेष्ठ संकल्प दें कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं इस पर विजय प्राप्त ज़रूर करूँगा। क्योंकि जहाँ ये हमारे इम्यून सिस्टम को पावरफुल तरीके से इफेक्ट करती है दोस्तों, उसी प्रकार से उस इम्यून सिस्टम को बरकरार रखना, उसको स्ट्रेंथन करना, ये भी हमारी सोच, हमारी सकारात्मकता के ऊपर निर्धारित है। ऐसे समय पर हमारे लिए बहुत आवश्यक है कि जहां ये शरीर और हमारे मन पर प्रहार कर रही है, उस समय हम लोग संयम रखें, हम बैलेंस रखें। जहां हम शरीर का ध्यान दे रहे हैं, उसी प्रकार मन का भी बहुत अच्छी तरीके से ध्यान दें। हमारे ऐसे कितने ही केसेस हैं जिनको हमने देखा है, जिन्होंने अपने पॉजिटिव एटीट्यूड से, सकारात्मकता से, बार-बार अपने आप को संकल्प देकर अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाया है, अपने आप को पावरफुल तरीके से फाइट बैक मोड के अंदर लाया है और सीवियर बीमारी के ऊपर भी दोस्तों विजय प्राप्त की है। आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, meditation म्यूज़िक सुन सकते हैं, कुछ अच्छा पढ़ सकते हैं, कुछ अच्छा लिख सकते हैं और आपस में एक दूसरे से खुशी से इंटरैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, जहां इस बीमारी पर विजय प्राप्त करने का जो सहज तरीका है वो है सजग रहना, स्थिर रहना और दूसरा इसी के साथ है सकारात्मक रहना। ऐसे समय पर जब हम अपने मन को स्थिर रखते हैं, अपने मन को सकारात्मक रखते हैं, तो दोस्तों इस पैंडेमिक पर, इस बीमारी को हम लोग अपने लिए भी रोक सकते हैं और अनेकों अनेकों लोगों को भी हम लोग इस बीमारी से सफ़र करने से रोक सकते हैं। और आखिरी बात, आज मैं देख रहा हूँ कि कई लोगों में बहुत सारी दवाइयों के लिए, बहुत सारे ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स के लिए होड़ लगी है। आप भागिए नहीं, आप केवल अपने जीवन में संयम रखिए। यदि आपको लगता है कि ऐसी रिक्वायरमेंट हमको होने वाली है, एक सीवियर कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, सैचुरेशन कम आ रही है, तब हम सेकंड और थर्ड गियर में जाते हैं। लेकिन ये सब चीज़ें जो हैं ये डॉक्टर के सुपरविजन में होनी चाहिए। तो इसलिए ये 3 पॉइंट मंत्रा सदा ध्यान रखिए। इस पर विजय प्राप्त करना ये कोई बाहर हमारे मेडिकल साइंस तो कर रही है, लेकिन उसके साथ-साथ हमको स्वयं भी करना है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी लेना है। वैक्सीनेशन से नहीं डरना है, अपने आप को सैनिटाइज करना है, घर को सैनिटाइज करना है, मास्किंग करनी है। वैक्सीनेशन, मास्किंग और सैनिटाइजेशन, ये 3 पावरफुल तरीके हैं जिसके द्वारा हम इसके स्प्रेड को रोक सकते हैं। तो सहज, स्थिर, और सकारात्मक। अलर्ट, स्टेबल और पॉजिटिव, ये तीन मंत्रा जब हम रखते हैं तो परमपिता परमात्मा की शक्ति हमको सहज प्राप्त होती है। उससे जब हमारा कनेक्शन होता है तो वो संकल्प शुद्ध, सकारात्मक और पावरफुल हो जाते हैं और हर परिस्थिति पर हम सहज विजय प्राप्त कर सकते हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप सब एकजुट होकर अपने संकल्पों को पावरफुल बनाएंगे और ये छोटे-छोटे स्टेप्स जो हमने बताए हैं, छोटी-छोटी बातें जो हमने आपसे सामने रखी हैं, इनका ध्यान रखकर इसके ऊपर विजय प्राप्त करेंगे। ओम शांति।